अलो फ्रेंट्स वेलकम टू आरार्बी मेट की 94 दोश्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे लाब आओ रहानी के कुछ इंपर्टेंट कोश्चन की और आज हम उसे टाइप के कोश्चन को हल कराएंगे जब क्रैमुल और विक्रैमुल घटाए और बढ़ाए जाए तो चल 10 परशंट लाब पर बेजता तो उसे 120 रुपया अधिक मिलते हैं सामान का क्रैमुल घ्याद कीजिए ऐसा कोश्चन दोश्तों जब भी एकजाम में आए तो हम कैसे बनाएंगे इसके लिए दोश्तों हमें एक ट्रिक याद रखना होगा ध्यान दिजिएगा ट्रिक क्या है और इसी ट्रिक पे या कोश्चन सालो होगा तो दहखें यहाँ पे CP हमें ज़्याद करना है तो CP बराबर आप देखेंगे कोश्चन में क्या करा है यह बैक्ति आपना सामान 20 परशंट लाब पर बेज़ता है यदि वहाँ सामान को 20 परशंट आधिक पर खरीता तो 10 परशं पर दिया है यह दिया है 120 रुपिया दिक मिलते हैं तो हम यहां पर क्या लिखेंगे 120 रुपिया गुड़े में 10,000 हमें 10,000 यहां पर लिख देना है बटे 100 लिखेंगे गुड़े में यहां पर 20% लाब होता है तो इसको हम लिखेंगे 120 माइनस लिखेंगे और यह 20% अधिक प खरीदता तो इसको भी हम लिखेंगे 120 गुड़े में यहां 10% लाप पर बेचता तो इसको लिख देंगे 110 लिख देंगे ठीक है अब इसको महल करेंगे तो यह 120 गुड़े 10,000 बटे गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा 12,000 हो जाएगा माइनस इसका इसमें हम गुड़ा करेंगे तो 13,200 हो जाएगा ठीक है अब क्या करेंगे कि इसके बीच का हम अंतर कर लेंगे तो यहां पर हमी लिखते हैं 120 गुड़े 10,000 बटे में अंतर करेंगे यानि 13,200 में से 12,000 गटाएगे तो कितना बचेगा 1200 बचेगा अब यहां से हम 2,0 से 2,0 कटा लेंगे और 12 से काटेंगे तो 12 एक कम 12 यानि 10 होगा कितना बचा यहां पे 1000 बचा तो 1000 दोश्तों हमारा राइट आंसर होगा तो दोश्तों मुझे उमीद है कि आप इस कोश्चन को अच्छे से समझ गए होगे तो चलिए अब नेश्ट कोश्चन देखा जाए अगला कोश्चन है एक ब्यापारी अपना सामान 20 परशंट लाब पर बेचता है यदिवा सामान को 10 परशंट पर खरीज़ता और 25 पर बेचता तो से 14 रुफिया अधिक मिलते हैं सामान का क्रेमूल ग्याद कीजी कोश्चन में आपसे यह पूछा आए तो दोश्टो हम बता दियें कि सीपी बराबर होता है अधिक या कम गुड़े में 10,000 बटे में 100 कोश्टक में 100 प्लस माइनस 100 प्लस माइनस यदिर्गारी अधिक eh इसी ट्रिक पे तो हम हल करेंगे अब इसमें CP पूछ रहा है यानि क्राइम उलिग्यात करना है तो यहाँ पे हम लिखेंगे CP बराबर अधिक कितना है तो 14 रुपी आधिक है तो यहाँ पे 14 लिखेंगे गुड़े में 10,000 बटे 100 गुड़े यहाँ पे देखेंगे कितना पर बेशता है तो 20% के लाब पर बेशता है तो हम इसको 120 लिखेंगे माइनस यह 10% अधिक पर खड़ता तो यहां पे 110 लिखेंगे गुडे 25 पर बेशता तो इसको लिखेंगे 125 ठीक है अब देखे अब यहां पे चौदह गुडे दस हजार एक बाल लिखेंगे यहां से गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा यह 12,000 रुपिया हो गया यह 12,000 हो गया माइनस इसका हम इसमें गुड़ा करेंगे तो कितना हो जाएगा 13,750 हो जाएगा 13,750 तो 14 गुड़े 10,000 बटे इसके बीच का हम अंतर कर देंगे तो 17,50 हो जाएगा और यहां से हम इसको काड़ देंगे 1,0 से 1,0 14,000 बटे 175 अब इसका हम इसमें भाग करेंगे तो कितना हो जाएगा असी होगा यह असी बार में कड़ जाएगा और असी ही हमारा क्या होगा राइट आंसर होगा ठीक है दोश्तों चलिए अब नेश्ट कोश्चन देखा जाए तो अगला कोश्चन है सोहन कोई सामान 10% लाब पर बेचता है यदि वह 10% कम में खरीदता और 25% लाब पर बेचा होता तो 15 रुपिया अधिक मिलते सामान का क्रेमूल ग्यात कीजिए कोश्चन में आपसे यह पूछ रहा है तो देखे हम वही ट्रिक लगाएंगे सीपी बराबर सीपी बराबर अधिक या कम तो यहाँ पे अधिक दिया है कितना अधिक है तो 15 अधिक है गुड़े 10,000 होता है बटे 100,000 गुड़े अब यहाँ पे देखेंगे कितना परशंड के लाब पर बेजता है तो 10 परशंड के लाब पर बेजता है जब लाब होता है तो 110 हो जाएगा माइनस 10 परशंड कम से कम में क्या करता है खरीदता है तो यह कम कर रहा है तो 100 मसे हम 10 गठा कर लिखेंगे तो कितना हो गया 90 हो गया गुडे 25 परशंड का लाब पर यहाँ पे बेच रहा है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा लाब है तो 120 हो जाएगा अब गुड़ा करेंगे इसका इसमें तो कितना हो जाएगा पंदरा और चार जीरो हो जाएगा यानि पंदरा एक लाग पचास हजार हो गया अब इसका इसमें गुड़ा करेंगे तो इस ग्यार हजार हो गया माइनस 90 का 125 में गूड़ा कर देंगे तो 11,250 हो जाएगा अब यहाँ पे हम लिखेंगे जो उपर दिया है उसको लिख लेंगे और इसके बीच का अंतर कर देंगे जब अंतर करेंगे तो कितना बचेगा 250 हो जाएगा और एक 0 से एक 0 कटा देंगे 25 का हम 15,000 में भाग कर देंगे तो 25,500 और 2,0 बच जाएगा कितना आओ जाएगा 600 होगा यानि 600 हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर होगा ठीक है दोश्तों चली अब नेश्ट कोश्चन देखा जाए तो अगला कोश्चन है एक ब्यापारी अपना सामान 30 परशंट लाप पर बेचता है यदि वह 20 परशंट कम पर सामान खरी देता और उसे 40 परशंट लाप पर बेचता तो उसे 144 उरुपिया कम मिलते सामान का क्रेमूल ग्याद किजिए अब यहाँ पर कम दिया है तो चाहे कम दिया रहे या अधिक दिया रहे फार्मूला वही लगेगा तो क्या होगा कम दिया है 144 तो यहाँ 144 गुड़े 10,000 होता है तो 10,000 लिख लेंगे बटे 100 लिखेंगे पहले इसके बाई यहाँ पर देखेंगे लाप हो रहा है कि हानी हो रहा है तो यहाँ पर 30% लाप पर बेचता है कितना हम बेचता है 30% तो यहाँ 130 लिखेंगे माइनस 20% कम पर सामान खरी देता यह कम दिया है तो 100 मसे हम 20 घटा देंगे तो कितना हो जाएगा 80 हो जाएगा गुड़े यहाँ पर 40% लाप पर बेचता है तो लाब दिया है तो यहां पे हम क्या लिखेंगे 140 लिख लेंगे ठीक है यहां तक तो बात दो इस तो समझ में आ रही है अब यहां पे देखेंगे इसका जब हम इसमें गूरा करेंगे तो 144 और 4 0 यहां पे हम लिख लेंगे अब 100 का 130 में हम गुड़ा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा ये हो जाएगा 13000 माइनस 80 का 140 में गुड़ा करेंगे तो 11000 दूसर होगा ठीक है अब इसको एक बार फिर लिख लेंगे इसको हम एक बार और लिख लेते हैं अब इसमें से हम इसको गटा देंगे तो कितना हो गया अठारस होगा अब यहाँ से दो जिरो से दो जिरो कटा लेंगे और इसका हम भाग कर देंगे तो कितना हो जाए इसका भाग करेंगे इसमें तो 800 बार में कटेगा तो यही हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा आंसर कितना होगा 800 तो दोस्तों मुझे उमीद ह कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा तो दोश्तों वीडियो को लाइक से दर कर दीजिए और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए धन्यवाद